Welcome back to the channel, you want, I hope you guys are doing absolutely fine कुछ ऐसी चीज़ देखी जो मैं आज तक नहीं बूल पाया तो हमेशा की तरह ये स्टोरी टाइम भी होने वाला है 100% रियल और बहुत ही ज्यादा इंटरस्टिंग तो वीडियो को पूरा देखना और जिसने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया होगा प्लीज वाई लोग आज कर देना तो ये कहानी उस टाइम किये जब हम लोग रैंक पुष किया करते थे और आप तो ये चीज़ जानते होगे उस टाइम रैंक पुष करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था तो हम लोग रात बर खेला करते थे मुझे आज भी यादे मेरे कजन ब्रदर की शादी थी और मैं फिर भी गेम के साथ ही बीजी था लेकिन उसकी शादी एटेंड करना जुरूरी था तो मैं वहाँ चला गया और फिर हुआ क्या वहाँ पे भी मैं गेम ही खेल रहा था और मैं उन दुन आईफोन पे खेलता था और आपको तो आईफोन का बैटरी बैकप पता ही होगा मुझे लगा था शायद चार्जर बैग में ही होगा लेकिन मैं वह गर पे ही बूल गया था या तो वो चाबी रास्ते में गिरी थी या तो वो कजन के गर पे थी पहले मैंने सोचा कजन के गर वापिश जाता हूँ लेकिन फिर मैंने सोचा टाइम वेस्ट होगा साला गेम जो खेलनी थी तो अब मेरे पास एक ही आप्शन था जुगाड हमेशा की तरह इस बार भी प्लैन एकदम सिंपल था टॉफ फ्लोर के रूफ से अंदर जाना है और मैं इससे पहले भी एक बार सीडी लगा कर वहां से उपर गया था लेकिन वो कुछ साल पहले था वो भी दिन के टाइम और सच बोलूं तो उस दिन तक मुझे रात को बिलकुल डर नहीं लगता था हमारे गर का जो स्टोर रूम है वो एकदम गर के क्लोज है तो मैंने स्टोर रूम के छट से अपने गर की छट की तरफ सीडी लगाई तो मेरे को पता था कि उपर कैसे चड़ना है मैंने कजन को भी बोला मेरे साथ उपर चड़ लेकिन वो साला इतना डर पोक उसने माना ही नहीं तो मैं बिना रुके सीधे सीडी से उपर चड़ गया और आराम से टॉफ फ्लोर जो की गर का रूफ था उसके अंदर आ गया और वहां से गर की में सीडी से नीचे उत्रा और अपने रूम में आ गया मैंने रूम से चार्जर पाउर बैंक सब उठा लिया और अब बाहिर जाने के लिए मेरे पास दो आप्शन्स थे तो मैंने डिसाइड किया मैं वापिस अपने रास्ते से जाता हूँ लेकिन वो डिसिजन मेरी जिंदगी का सबसे गलर डिसिजन था जो ही मैं उपर वाले फ्लोर पे वापिस गया तो मैंने वहां पे कुछ ऐसा देखा जो सुनके आप भी डर जाओगे लेकिन वो बताने से पहले मैं आपका सिर्फ एक मिनट लेना चाहूंगा What is FamaSafe? Track your kids' whereabouts. View the history location so as to assure they have not been to unusual places. Set geofences as safe zones and get alerts when your kid enters or leaves geofences. Based on different situations, you can control time on screen to limit the usage of device, like at school or bedtime. Monitor how your kids use their phones. Learn how frequently your kid's phone is being used during a day. Block app usage during study or sleep time. Keep your kid away from potential online threats by blocking any unwanted or inappropriate websites with harmful content, such as pornography, gambling, violence, etc. Once the app is installed, you can make set everything on your device flexibly. Location tracking, app blocking, web filtering, screen time control, and more. Love your kids. Keep them safe. Mujhe áj bhi yad hai, jab mein top floor pere vaapis á gaya, और मैं उस CD से वापस उतरने लग जो मैंने बाहिर से लगाई थी. मैंने सिर्फ CD पे pad डाले थे, लेकिन मैं अभी उत्रा नहीं था. मुझे अचानक top floor के अंदेरी की तरफ नजर पड़ गई. तो वहाँ पे एक बड़ा सा आदमी था, सफेद कबडे लगा कर. उसका face दिखनी रहा था, क्योंकि बहुत ज़्यादा अंदेरा था. साला मेरी जानी निकल गई, मैं इतना गबरा गया, देट मैं CD लेकर स्टोरूम के छट पे गिर गया. और इतना जोर से गिर गया, मेरे मूँ से चीक निकल गई. और सच बोलूं तो पूरी कॉलनी ने मेरी वो चीक सुनी. मेरा कजन जल्दी से स्टोरूम के छट पे आ गया, और मैं सच बोलूं तो मैं इतना ज़्यादा डर गया था, मैं उट भी नहीं पा रहा था. और इतनी देर में सारे पडोसी वहाँ पे पहुंच गए. और मुझे स्टोरूम के छट से नीचे उता रहा. मुझे आज भी यादे कुछ पडोसी मेरे को बोल रहे थे, क्या हो गया, कुछ मेरे को पानी पिला रहे थे, लेकिन मैं इतना ज़ादा डर गया था, कि मैं कुछ बोल भी नहीं पा रहा था. कजन ने उनको सारी बात बताई. लेकिन साला कजन भी परेशान था कि मैंने चलाया क्यों और मैं नीचे कैसे गिर गया. तो थोड़ी देर में पानी वगएरा पी के मैं नॉर्मल हो गया और मैंने उनको बताई उपर कोई सफेद सा आदमी है. और उन लोग को लगा शायद गर में कोई चोर है. उन में से एक पडोसी पुलीस में ही काम करते हैं. तो वापी सीडी लगा कर वो उपर चड़ गए. लेकिन गर में कोई चोर वगेरा नहीं था. और उन्होंने ये बोला जिसको मैं सफेद आदमी समझ रहा था, वो वहाँ पे सफेद कबड़ा सुखाने के लिए है. फिर मैंने भी वो चीज मान ली, वो शायद कबड़ा ही था, लेकिन जितना मुझे याद है, वो इनसान जैसा ही था. फिर डेड़ साल तक में उपर भी नहीं चड़ता था. लेकिन फिर फाइनली मेरे दिल से वो डर निकल गया. अब मैं रोज दिन में एक बार उपर तो जाता ही हूँ, क्योंकि मेरी बिल्ली उदर ही खेल रही होती है. तो क्या आपकी भी लाइफ में कोई ghost story है, मेरे को comments में ज़रूर बोलना. और अगर आप चाते हो कि ऐसे और story time videos आए, तो इस वीडियो पे like target है, एक लाक लाइक का complete कराद होगे, तो आगे भी और ऐसे मज़ेदार story time videos आएगे. और अगर आपने इस series के बाकी parts नहीं देखे होगे, आपको description में सारे links मिल जाएगे. तो यही था इस वीडियो में, अगर आप कोई वीडियो पसंद आया होगा, प्लीज लाइक कर देना, इस वीडियो पे चैनल को भी subscribe कर देना, बाबाई, I love you all.